अक्सर आपने इनको बॉलिवुड फिल्मों में देखा होगा, ये एक्टर हमेशा कॉमेडी करते हुए टीवी पर दिखाई देता होगा. फिल्मों में अक्सर साफ सुथरा रोल निभाने वाले इस एक्टर के बारे में आपने कभी भी नहीं सोचा होगा, कि ये एक्टर कभी ऐसा भी काम कर सकता है. आज हम बात करने जा रहे हैं बॉलीवुड एक्टर दर्शन जरीवाला की, जिन्होंने गांधी माय फादर के लिए नेशनल अवार्ड जीत चुके लेकिन अब 65 की उम्र में एक महिला को प्रेगनेंट कर दिया और महिला ने उन पर कई तरह के गंभीर आरोप लगाए हैं. महिला का आरोप है कि उन दोनों ने गंधर्व विवाह किया. अब वह प्रेगनेंट है लेकिन अब एक्टर होने वाले बच्चे को और उसको अपनाने से इंकार कर दिया. तो चलिए जानते हैं क्या है इसके पीछे की सच्चाई. सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि गंधर विवाह क्या होता है? गंधर्व विवाह का मतलब बिना अगनी के फेरे या रस्मों रिवाजों के आपसी सहमती से एक दूसरे को पति-पत्नी मान लेना है. हिंदू धर्म में गंधर्व विवाह को मान्यता दी गई है, लेकिन इसके साथ ही इसको लेकर विवाद भी रहे ह सिनेमा जगत में बहुत से अभिनेता ऐसे हैं, जो अपने दमदार अभिने के लिए पहचाने जाते हैं. उन्ही एक्टर्स में से एक हैं दर्शन जरीवाला. कॉमेडी फिल्मों से अपने फिल्मी करियर की शुरुआत करने वाले दर्शन जरीवाला ने अपनी गजब की कॉम और फिल्मों में अपने किरदारों से लोगों के दिलों में खास जगह बनाने वाले 65 साल के दर्शन जरीवाला मुश्किलों में घिर गए हैं। दर्शन जरीवाला पर एक महिला में चौकाने वाला दावा किया है। महिला ने पुलिस में शिकायत दर्स करते हुए दावा किया है कि वह दर्शन के बच्चे की माँ बनने वाली हैं। महिला के इस दावे के बाद एक्टर का भी इस मामले पर जवाब सामने आया है। आपको बता दें कि दर्शन ने साल 1908 में टीवी अभिनेतरी अप्रा महता से शादी की थी। आपको यह जानकर काफी हैरानी होगी कि एक साल बाद ही 1981 में दोनों ने फिर से आपस में शादी की थी। इसके पीछे उनका परिवार था जो चाहता था कि दर्शन और अप्रा की शादी धुमधाम से हो। इसी कारण से दोनों ने दोबारा शादी की थी। दर्शन और अप्रा की एक बेटी भी है जिसका नाम कुशाली है। लेकिन उनकी दो बार शादी के बाद भी यह रिष्टा साल 2004 में तूट गया। हालांकि अभी तक दोनों का तलाक नहीं हुआ है। लेकिन दर्शन और अप्रा काफी समय से अलग-अलग रह रहे हैं। एक दूसरे से अलग रहने के बाद भी दोनों अब भी अच्छे दोस्त हैं। मीडिया इंडस्ट्री में काम करने वाली इस महिला का कहना है कि दर्शन जरीवाला और उनके बीच प्यार भरे रिष्टे रहे हैं। दोनों में गंधर्व विवा हुआ था और अब वह प्रेगनेंट हैं। लेकिन अब एक्टर उसे और होने वाले बच्चे को अपनाने से इनकार कर रहे हैं। महिला ने कोलकाता के एक पुलिस स्टेशन में मामला दर्श कराया है। उन्होंने पुलिस को इस रिष्टे से जुड़े कई सबूत भी पेश किये हैं। महिला के मुताविक उसने सिंटा से माम की है कि वो इसमें उनकी मदद करे। साथ ही एसोसियेशन में आधिकारिक पद से दर्शन जरीवाला को हटा कर उनकी सदस्यता रद्द करे। महिला ने मीडिया को बताया कि वह अपने सम्मान के लिए यह लड़ाई लड़ना चाहती हैं। वह अच्छे से जानती हैं कि दर्शन जरीवाला एक सेलिबरिटी हैं और इस कारण उन्हें कई चुनोतियों का सामना करना पड़ेगा। महिला ने बताया कि उन्होंने पुलिस के साथ कई सबूत साजा किये हैं। वहीं दर्शन जरीवाला की वकील सवीना बेदी सच्चर का कहना है कि एक्टर बेगुना है। एक बयान जारी करते हुए वकील ने कहा कि जब तक दोश साबित नहीं होता, तब तक किसी को भी दर्श फिगर को चोट पहुचाने की कोशिश की जाती है। वह आगे इस मामले को कानूनी आधार पर लड़ने के लिए तयार है। तो दोस्तों आपको दर्शन जरीवाला के बारे में आपकी क्या राय है आप हमें कमिट करके बताएं। और वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले।